नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं बता दूं कि JPSC CIVIL SERVICES PRELIMS का एग्ज़ाम समाप्त हो चुका है, ठीक है, और सभी अभ्यर्थियों को ये देरी है, ये उम्मीद है कि कब तक इसका रिजल्ट आ जाए, इसके बारे में वो जो है जानना चाहते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम लोग यही जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर JPSC CIVIL SERVICES का जो रिजल्ट है 2021 का, वो प्रीलिम्स का कब तक आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे कुछ जानकारी है जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। लिखा हुआ है, a total of 252 vacancies have been issued by the Jharkhand Public Service Commission. तो लगभग दो सौ बावन वैकेंसीज जो है झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन ने निकाला था for this post, for which you will be recruited according to the result. और आप लोग को जो इसमें जो मेंस के लिए जो भेजा जाएगा वो आपका रिजल्ट आने के बाद इसमें पता चलेगा कि कितना जो है अभ्यर्थी हैं वो मेंस के लिए क्वालिफाई किए हैं। लेकिन इसका रिजल्ट कब आएगा ये हम लोग यहाँ पे पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, this recruitment is conducted every year at the state level for which only residents of the Jharkhand can apply. ऐसा नहीं है कि अन्य राज्यों के नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो आरक्षण मिलेगा वो झारखंड के राज्यों के अभ्यर्थियों को मिलेगा, ठीक है। The result for the result for this exam will be released soon. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जल्द जो है इसका रिजल्ट जो है वो घोषित किया जाएगा। बट यहाँ पे लिखा हुआ देखिए, बट नो क्लियर इन्फॉर्मेशन, मतलब कोई स्पष्ट इन्फॉर्मेशन नहीं है। No clear information has been made available about it yet. अभी तक जो है इसके बारे में कोई एक क्लियर एविडेंस नहीं है, ना ही कोई इन्फॉर्मेशन है कि इसका कब तक रिजल्ट घोषित किया जाएगा। But you can check it by visiting the official website. लेकिन आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जा कर के हमेशा चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग वीडियो के एंड, एंड, एंड में जो है इसका जो ऑफिशियल साइट है वहाँ भी जा कर के हम लोग देख लेंगे कि आखिर कब तक जो है आएगा, ठीक है। For those who had for those who had applied for the post of civil services the written examination was conducted on 19 सितंबर। तो जो एग्ज़ाम हुआ था वो 19 सितंबर को हुआ था, 2021 के 19 सितंबर को, in the exam centres in every fair manners, ठीक है, फेयर मैनर्स में हुआ था। The result of which will be released according to your marks. तो आपका जो रिजल्ट होगा आपके मार्क्स पे डिपेंड करेगा कि आप कितना मार्क्स लाए हैं, ठीक है। After getting recruited on this post your job location will be will also be, be Jharkhand. तो आपका जो इसमें जो जॉब लोकेशन होगा, जब आप इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे प्रीलिम्स मेंस और, uh, इंटरव्यू के बाद जब आप सेलेक्ट हो जाएंगे तो आपका जो जॉब लगेगा वो झारखंड के अंदर ही लगेगा। Which will be decided by the organisation itself. जो आपको जो जहाँ झारखंड के अंदर जिस क्षेत्र में देना होगा वो आपका ऑर्गेनाइजेशन यानी जेपीएससी डिसाइड करेगा कि आपको कहाँ पे, आ, जॉब लगेगा। For more information about this if you want, अगर आप इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं You can also check by visiting the official website of JPSC. तो इसके बारे में अगर ज़्यादा जानना चाहते हैं तो आप ऑफिशियल साइट यानी जेपीएससी के ऑफिशियल साइट पे जाकर के चेक कर सकते हैं। तो चलिए एक बार देखते हैं कि जेपीएससी की साइट में जाकर कोई इन्फॉर्मेशन है क्या, ठीक है। तो ये हम जा रहे हैं जेपीएससी की ऑफिशियल साइट पे, ठीक है। यहाँ पे आप जेपीएससी जैसे गूगल में लिखेंगे तो ये जो पहला जो मिलेगा यहाँ पे यही है W W W dot J P S C dot G O V dot in पर जा कर के आपको देखना होगा, ठीक है। तो ये जो है ये जे पी एस सी का ऑफिशियल साइट खुल चुका है और यहाँ पे देखिए इस जगह पे जो भी ऑनलाइन एप्लीकेशन होंगे वो आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। जो भी रिवाइज एग्ज़ाम कैलेंडर वगैरह वो आप यहाँ से देख सकते हैं, जेपीएससी सर्कुलर नोटिसेस यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। ये सारा चीज़ है। तो न्यू अपडेट में क्या है वो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि press release and result for the post of professors in University of Jharkhand. तो ये जेपीएससी से रिलेटेड नहीं है। अगला है press released regarding requirement of assistant professor backlog, ये भी नहीं है। और ये क्या है, press release regarding requirement of combined assistant engineer, ये असिस्टेंट इंजीनियर के लिए है। और यहाँ पे है download e call letter for document verification and interview for requirement of assistant public professor, ये भी नहीं है। और ये भी जो है मॉडल आंसर की ये तो पहले ही दे दिया गया था, ये जिसका मैंने वीडियो पहले ही बना दिया है। अगर आप वीडियो नहीं देखें तो वीडियो आप मेरे इस चैनल के में जा कर के देख सकते हैं। तो मॉडल आंसर की जो है इसका दे दिया गया है, लेकिन अभी तक प्रीलिम्स का रिजल्ट घोषित नहीं किया गया है। तो जैसे ही रिजल्ट डिक्लेयर होगा तो मैं आपको बिल्कुल इसी चैनल पे बताऊंगा। तो आप अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस करना ना भूलें। साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें ताकि उन्हें भी पता चले कि कब तक आखिर रिजल्ट आएगा, ठीक है। मैं यहीं पे वीडियो को समाप्त करता हूँ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।